Audio Jungle. Audio Jungle.
Uttar Pradesh के कानपुर का कुख्यात गैंगस्टर विकास दुबे एनकाउंटर में मारा गया। उज्जैन से गिरफ्तारी के बाद पुलिस उसे यूपी लेकर आ रही थी। इसी के बीच रास्ते में जिस गाड़ी से लाया जा रहा था, वो दुर्घटनाग्रस्त हो गई। विकास दुबे घायल पुलिसकर्मी का हथियार छीनकर भाग रहा था और एनकाउंटर में मारा गया। आईसीएसई बोर्ड ने शुक्रवार को दसवीं एवं बारहवीं का रिजल्ट घोषित कर दिया। दसवीं में रोहन स्टेट टॉपर बने तो बारहवीं में साक्षी श्रेष्ठा का सर्वाधिक अंक मिले। लॉकडाउन के काल में परीक्षार्थी अपना मार्कशीट व माइग्रेशन सर्टिफिकेट घर बैठे डिजी लॉकर को डाउनलोड कर सकते हैं। राज्य में कोरोना मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। शुक्रवार को आई कोविड 19 की जाँच रिपोर्ट में कुल तीन सौ बावन पॉजिटिव मरीज मिले हैं, जिसके बाद कोरोना मरीजों की संख्या अब बढ़कर चौदह हज़ार तीन सौ तीस हो गई है। इनमें से अब तक नौ हज़ार सात सौ बानवे ठीक भी हुए हैं। बुधवार को जहाँ दस कोरोना मरीजों की मौत हो गई थी, वहीं गुरुवार को भी नौ कोरोना मरीजों की मौत हो गई थी, जिसके बाद कुल मृतकों की संख्या बढ़कर अब एक सौ तेईस हो गई है। मुजफ्फरपुर जिला के मीनापुर थाने के तुर्की पुरानी घरारी गाँव में चोरी के आरोप में शुक्रवार के सुबह भीड़ ने पीट पीट कर एक युवक की हत्या कर दी। मृतक की शिनाख्त सिवाईपट्टी थाना क्षेत्र के भगवान छपरा दरबार के मोहम्मद नूर आलम के तेईस वर्षीय पुत्र मोहम्मद रशीद आलम के रूप में की गई है। कोरोना अस्पताल में परिवर्तित नालंदा मेडिकल कॉलेज अस्पताल में मरीजों के शव, कोरोना जाँच रिपोर्ट और शव वाहन समय पर नहीं मिलने के कारण एक से दो दिन तक बेड पर ही पड़े रहते हैं। मंगलवार को भी मेडिकल में ऐसे ही दिखा। बिहार के गया में शुक्रवार को बड़ी वारदात हुई। वहाँ दिनदहाड़े भारतीय जनता पार्टी के एक नेता को अज्ञात अपराधियों ने गोलियों से भून डाला। उन्होंने मौके पर ही दम तोड़ दिया। गया जिला में वजीरगंज थाना क्षेत्र में मझौली गाँव के पास हुई इस वारदात को लेकर एएसपी राजीव मिश्र ने कहा कि इसके पीछे आपसी रंजिश की बात सामने आ रही है। घटना से इलाके में दहशत फैल गई है। कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए राज्य में एक बार फिर संपूर्ण लॉकडाउन लग सकता है। बुधवार को दिन भर इस मुद्दे पर विभागों में चर्चा होती रही। सरकार के स्तर पर सभी जिले के उपायुक्त से इस संबंध में फीडबैक लिया जा रहा है कि वहाँ के वर्तमान हालत क्या है। फीडबैक में मिले तथ्यों की समीक्षा की जाएगी। इसके बाद ही संपूर्ण लॉकडाउन पर ठोस निर्णय लिया जाएगा।
उत्तरी दिल्ली में आरटीआई एक्टिविस्ट रमेश मान की अज्ञात हमलावरों ने पीट-पीट कर कर दी हत्या।